अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सब खैरियत से हो इंशाअल्लाह। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है मैं भी ठीक हूँ। तो आज मैं आप लोगों से बात कर रही हूँ अपने बच्चों के बारे में कि उनकी डैड के डेथ के बाद उनके ऊपर क्या अफेक्ट हुआ। उससे पहले मैं आप सब लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया इतनी प्यारी प्यारी दुआएं देने का। मैं यकीन जाने पिछली वीडियो में मैंने जब आपके कमेंट्स पढ़े और उन कमेंट्स में इतनी प्यारी दुआएं आप लोगों ने दी। आप लोगों ने मेरे बच्चों के लिए दुआ की, मेरे हस्बैंड के लिए दुआ की, मेरे लिए दुआ की। तो मेरे दिल से मेरी दुआ निकल रही है कि अल्लाह ताला आप लोगों को खुशियाँ नसीब करे, अल्लाह ताला आप लोगों की मुश्किलें आसान करे। और बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं कि मेरे हस्बैंड की डेथ को कितनी टाइम हो गई है। मेरे हस्बैंड को नीले तीन साल होने वाले हैं। वो 2018 अर्ली नवंबर में उनकी डेथ हुई थी। अब ये नवंबर जो आ रहा है इसमें मेरे हस्बैंड के तीन साल हो जाएंगे। बहुत सारे कमेंट आ रहे थे तो मैंने किन लोगों को रिप्लाई किया, मगर सबको फिर फिर रिप्लाई करना पड़ रहा था, थोड़ा मुश्किल हो रहा था। मैंने सोचा कि मैं अपनी वीडियो के ऊपर बता दूंगी आप लोगों को। आफ्टर मेरे हस्बैंड की डेथ के बाद मेरे बच्चों पे जो अफेक्ट हुआ, उस वक़्त ईसा बहुत छोटा था। तो मुझे याद है जब मैं हॉस्पिटल गई अपने हस्बैंड के पास तो मैं बैठी हुई थी, मैंने अपने बच्चों को बुलवाया फ़ोन करके और ईसा को मैंने उठाया हुआ था। तो उस वक़्त अपने डैड के करीब अपने आप को लेके गया और उसके सर के साथ सर लगा के तो टेक लगा के सुकून से जैसे रिलैक्स करने लगा। और उस वक़्त मुझे बहुत दुख हुआ, मेरी बर्दाश्त से बाहर होने लगा कि ईसा जब बड़ा होगा तो इसे क्या याद होगा, इसे तो कुछ नहीं याद होगा। मेरे जो दो बच्चे हैं उनको तो फिर अपने डैड की कोई बातें याद होंगी, कुछ ना कुछ याद होगा। और उस वक़्त मुझे बहुत रोना आ रहा था और यही मैं सोच रही थी, ये तो ईसा तो समझ रहा होगा कि डैडी सोया हुआ है, ऐसी वो अपने डैड के पास सो जाता था रात को। तो फिर और अलीमा इस्माइल भी अपने डैड को देख रहे थे, इस्माइल भी अपने डैड को ऐसे नहीं देख पा रहा था, उससे बर्दाश्त नहीं हो रहा था। तो इनके ऊपर इतना अफेक्ट हुआ। आफ्टर मैं स्पेशली मेरी बेटी के ऊपर बहुत अफेक्ट हुआ, वो बहुत मेंटली वो बहुत डिस्टर्ब हुई। उसके कुछ दिनों के बाद ही जब उसने स्कूल स्टार्ट किया, पहले तो वो घर पर ही थे, जब उसने स्कूल स्टार्ट किया तो ना ही उसका दिल लग रहा लग रहा था कि स्कूल जाए, वो बहुत अपसेट होती थी। वो मुझे छोड़ने के अकेला नहीं जाती थी, कहती थी मम्मी मैं हम नहीं होंगे तो तुम्हें कुछ हो जाएगा, तुम्हें कौन लुक आफ्टर करेगा।
और यही कहती थी मुझे कि मुझे स्कूल नहीं जाना और अगर मैं किधर जाऊँ भी तो मेरे साथ जाती थी और मेरा हाथ पकड़ लेती थी कि मेरे साथ रोड क्रॉस करो। ऐसे यही डर था कि मेरी माँ को कुछ ना हो जाए। तो कुछ दिनों के बाद मेरे बच्चे स्कूल चले गए। फिर एक दिन मेरी फ्रेंड मेरे पास आई तो उसने मुझे कहा कि मेरी बेटी के बारे में कि उसका टीचर जो है वो मुझे बुला रहा है, उसे मेरी बेटी के बारे में बात करनी है। फिर मैं टीचर के पास गई, हमारी बात हुई। उसने दोनों के बारे में ही बात की, इस्माइल और हलीमा दोनों के बारे में। तो इस्माइल का कहा वो भी उसके ऊपर भी है, मगर वो हलीमा बहुत ज़्यादा है। हलीमा ने इस बात का ज़्यादा असर लिया हुआ है, मेरी बेटी का कह रहे थे। उनको भी पता था कि मेरे बच्चों के साथ जो हो चुका है वो बहुत ही दुख वाली बात है। तो फिर उन्होंने कहा कि हलीमा को काउंसलिंग की ज़रूरत है, हलीमा की काउंसलिंग स्टार्ट कर दें और आपसे इसलिए बात करनी थी। मैंने कहा ठीक है, आप करें इसकी काउंसलिंग। और मुझे पता था मेरी बेटी जो है वो बहुत मुश्किल से अपना आप बाहर निकालती है, वो नहीं कहती, अपने दुख अंदर ही रखती है। तो काउंसलिंग हलीमा की हुई, मगर मुझे लग रहा था कि इतना अफेक्ट नहीं हुआ क्योंकि हलीमा अपने अंदर की बात बाहर नहीं निकालती थी। बहुत इस चीज़ के अंदर वो स्ट्रॉन्ग थी, अपना दुख अंदर रख लेती। तो फिर ऐसे ही उसका सेकेंडरी स्कूल शुरू हो गया। तो उधर से भी टीचरों ने नोटिस किया, मेरे साथ राब्ता किया कि हलीमा बहुत क्वाइट है। फिर इसके काउंसलिंग के लेटर वगैरह आना शुरू हुए। तो अभी मैंने इसको थोड़ा सा मनाया है, तो अल्लाह करे जाए मेरे साथ। और इस्माइल भी ऐसे ही था, उसे भी ज़रूरत पड़ गई थी बाद में, उसकी भी काउंसलिंग शुरू हो गई। और मेरी बेटी अपने आप को बहुत बड़ा समझने लगी और मुझे ऐसे समझ रही थी कि मैं तो छोटी हूँ, बच्ची हूँ। और उसे यही गम होता था कि मम्मी जाना तो देख के रोड क्रॉस करना, बहुत इस तरह की बातें करती थी कि मम्मी तुम अकेली होती हो तो किसी को बुला लिया करो घर में। और कि हर बात पे जैसे मैं उसे कहती कि चलो आओ नीचे खाना खाओ, हम कहीं जा रहे हैं, तो इसे यही कहती थी मुझे नहीं जाना कहीं भी। हर बात का आंसर इसका मिलता था व्हाट्स द पॉइंट डैडी के डेथ के बाद। एक दिन मेरे बेटे की तबीयत ख़राब हुई, इस्माइल की तबीयत ख़राब हुई कि उसकी हार्ट में थोड़ा सा कह रहा था मेरा दर्द हो रहा है। तो मैं वरीड हो जाती हूँ इस तरह अगर कोई बात होती है। तो मैंने उसे कहा तुमने हो सकता है कुछ खाना वगैरह खाने से तो तुम सीधा बैठो। तो हलीमा हलीमा बहुत परेशान हो जाती है इस बात को, तो वो डर जाती है। तो उसे कहने लगी का क्यों हार्ट में क्यों दर्द हो रहा है। वो मुझे कहती है मम्मी फ़ोन करो एंबुलेंस को ना। मैंने कहा, नहीं बेटा, ठहरो, इसने खाना वगैरह खाया है तो हो सकता है उसकी वजह से। तो मेरा बेटा मुझे कहता है I am so young I don't want to be die तो उस वक़्त मुझे बहुत दुख लगा क्योंकि क्योंकि डैड का इन्होंने सब कुछ वो देखा तो बातें करते थे, पूछते थे क्या हुआ, क्या नहीं, डैडी के साथ ऐसे हुआ। तो मैंने ऐसे कहा, नहीं, ऐसा नहीं कहते, तुम ऐसी बातें मत किया करो। तो मेरी बेटी इसे समझाने लगी कि एक दिन सबने जाना है इस दुनिया से ना तो अल्लाह हमें जन्नत देगा। माशाल्लाह वो इस तरह बहुत समझदार है। बस ये इस तरह की बातें करती कि इधर तो हम आपस में इकट्ठे हैं और उधर मेरा डैडी अकेला होगा, डैडी के पास तो हम में से कोई नहीं है। तो भाई को समझाती कि अगर बच्चे डाई हो जाएं तो वो जन्नत चले जाते हैं। मैं इनकी बातें सुनती रहती। मैंने कहती कि ऐसी बातें मत किया करो, अल्लाह ताला तुम्हें सलामत रखे और डैडी के लिए दुआ किया करो अपने, उन्हें तुम्हारी अब ये अच्छाई काम आएगी। अपने बच्चों के माँ बाप को बहुत दुआ लगती है, स्पेशली वो दुनिया से चले जाएं तो। मैं भी घबरा जाती हूँ, इनकी तबीयत ख़राब हो जाए, इन्हें कुछ हो जाए तो मैं डर जाती हूँ। हाँ, मैंने बेटे को कहा कि जिधर तुम्हें दर्द हो रहा है उधर हाथ रखो ना, किधर दर्द हो रहा है। जब इसने कहा मुझे हाथ में दर्द हो रहा है तो इसने हाथ अपने पेट में रखा, तो मैंने कहा, तो फिर मेरी बेटी कहती है उससे कि इधर तो हार्ट नहीं होता, हार्ट तो ऊपर होता है ना। तो वो मुझे पता था डरे हुआ है, बहुत डरा हुआ था ना अपने डैड की डेथ के बाद। और मुझे भी देखते थे जब इनकी तबीयत ख़राब होती थी मैं थोड़ा पैनिक हो जाती थी। मैं इनसे बहुत सारे क्वेश्चन करती थी कि क्या हो रहा है क्या नहीं, किधर तकलीफ़ हो रही है। तो जब इसने बताया तो मैं आराम से हो गई। मैंने कहा नहीं बेटा, इधर हार्ट नहीं है ना, इंशाल्लाह तुम ठीक हो जाओगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह उसे तो अल्लाह का शुक्र है, अब थोड़ा सा उसका माइंड जो है थोड़ा सा हुआ है चेंज मुझे लगता है। मगर मेरी बेटी जो है ये तो मैं देखती थी तो इसे मैं देख देख के इतनी अपसेट होती थी। पड़ी होती थी तो दीवार के ऊपर अपने पाँव मारना और अपने साथ बातें करना, और ये हर अपनी बातें, स्कूल का होमवर्क और स्कूल की बातें अपने डैडी के साथ शेयर करती थी, उसके साथ बातें करती थी। तो होता है फिर इंसान को जब स्कूल जाते थे तो डैडी की आम बाजू में बाजू डाल के के जाया करती थी। तो वो वापस घर आए तो मुझे कहते होते हैं हलीमा के अंदर इतना ज़ोर नहीं है, हलीमा के बॉडी में जो ज़ोर है वो मेरे ऊपर फेंक कर तो जाती है, है कमज़ोर है मेरी बेटी ना।
और ये मेरी बेटी माशाल्लाह स्कूल में इसका इतना दिल लगता था जब इसके डैड की ज़िंदगी में। उसके बाद इसका मैंने बहुत नोटिस किया कि स्कूल में दिल नहीं लगता। डैड के जाने के बाद इस कहती थी, मैं, मुझे नहीं जाना स्कूल, मेरी तबीयत ठीक नहीं है। और वो बीच में मेरा ख्याल करती थी कि मैं जाऊंगी तो पता नहीं मम्मी को क्या हो जाएगा। ऐसे ही मैं इसे समझाती रही हूँ, बेटा ज़िंदगी हमने ऐसी निकालनी है, तुम लोग जाओगे, बस दुआ किया करो। तो यही कहती रहती थी कि अल्लाह तुम लोगों को सलामत रखे, अल्लाह तुम्हारे सर पे मुझे सलामत रखे। मेरे हस्बैंड के जाने के बाद मेरे लिए सबसे दुख की बात ये थी, जब मेरे बच्चे जाते थे स्कूल, मैंने फ्रेंड को ही कहा हुआ था, उनके साथ ही जाते थे, तो इनको बहुत दुख हुआ, दुख होता था कि हम क्यों जा रहे हैं किसी के साथ, क्योंकि पहले अपने डैडी की लाइफ में ये किसी के साथ नहीं, मैं जाती थी इनके साथ या डैडी जाते थे या हम दोनों साथ ही मोस्टली जाया करते थे। जब से ईसा पैदा हुआ था तो उसके बाद मैं थोड़ा बिज़ी हो गई थी ईसा के साथ, तो फिर ये डैडी के साथ ही जाया करते थे। तो इनको बहुत दुख होता कि हमें किसी के साथ क्यों जाना पड़ रहा है मम्मी, आप क्यों नहीं जा रही हमारे साथ। तो मेरे बच्चे मुझे कहते थे, मम्मी आप औरों को क्यों कहती हैं हमें लेके जाएं। तो मैं फिर इन्हें समझाती थी कि मैं अभी इद्दत में हूँ, इस वजह से। फिर ये बस छोटी छोटी शक्लें बना के मेरी तरफ देखते और चुप होके निकल जाते। उस वक़्त मुझे बहुत दुख लगता था कि मैं इनके साथ जा नहीं पा रही हूँ, मगर अल्लाह की तरफ से आजमाइशें आती हैं। बस अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह हमसे राज़ी रहे। तो जब ईसा ने नर्सरी स्टार्ट की तो ये जा रहा था पिछले साल। एक दिन मुझे टीचर ने कहा कि ईसा की मामा आपसे बात करनी है। तो मैंने कहा अच्छा। कहती है जब भी बच्चे आपस में बातें करते हैं डैड के बारे में, तो ईसा से जब बात करते हैं तो ईसा कहता है मैं my dad is gone by Allah. ये कहता था कि मेरा डैडी चला गया अल्लाह के पास, क्योंकि जब वो घर में ऐसे एक दूसरे के साथ बहन बहन भाई के साथ खेलता था तो हम वो हमसे पूछता था कि वेयर्स my daddy, क्योंकि माशाल्लाह बहुत जल्दी इसने बातें करना सीख गया था। तो हम इसे बताते थे कि वो अल्लाह के पास चला गया और वो अल्लाह के पास खुश है तुम्हारा डैडी ना। तो फिर खैर मैंने टीचर को बताया कि इसके डैडी की डेथ हो गई है ना, तो फिर उनको तब पता चला, उन्हें अफसोस हुआ। तो बस शुरू शुरू में बहुत टाइम लगी सेटल होने के लिए कि इनको समझाना पड़ता था कि अब हमें ऐसे रहना है, अब डैडी तुम्हारे चले गए हैं। मुश्किल था थोड़ा, मगर एक माँ से और बाप से ज़्यादा कौन समझ सकते हैं अपनी औलाद को। और जो मैंने लास्ट वीडियो डाली थी उसके नीचे बहुत सारे कमेंट्स आए। मैं मेरा उन लोगों के लिए बहुत दिल खफ़ा होता है क्योंकि मेरे ऊपर वो बात गुज़र गई है। किसी ने अपने हस्बैंड के बारे में कहा कि वो चले गए हैं, किसी और ने भी अपने हस्बैंड के बारे में कहा, मेरी बहनों ने, किसी ने अपनी माँ के बारे में कहा, बहुत सारे ऐसे कमेंट्स आए हैं। और किसी बहन ने अपनी बेटी के बारे में कहा कि उसकी बेटी के हस्बैंड की डेथ हुई है। बहुत सारे और भी कमेंट्स होंगे, मैंने पढ़े हैं, बहुत दुख हुआ उनके लिए। तो उनका दुख ज़्यादा इंसान को महसूस होता है जिसके ऊपर ख़ुद गुज़र जाती है। तो उन सब के लिए भी मेरे दुआ करती हूँ, दिल से दुआ करती हूँ, अल्लाह ताला आपको सब्र दे और आने वाली टाइम में अल्लाह ताला आपको खुशियाँ नसीब करे, अल्लाह ताला सुकून अता करे, अल्लाह ताला हम सबसे राज़ी रहे। तो मुझे मेरे बच्चों को अपनी दुआ में ज़रूर याद रखें, पता नहीं किसको किस वक्त किसकी दुआ लग जाए। और आप लोगों ने मेरा हौसला बढ़ाया है, मुझे बहुत खुशी होती है आप लोगों के कमेंट्स पढ़ के, इतनी प्यारी दुआएं देते हैं आप। मेरे बच्चे भी आप लोगों के कमेंट्स पढ़ते हैं, जो उन्हें अंडरस्टैंडिंग है वो खुश होते हैं, तो उनकी खुशी देख के मुझे ज़्यादा खुशी होती है और मेरा दिल भी लगा हुआ है अब। इंशाअल्लाह फिर नेक्स्ट वीडियो में फिर आप लोगों से बात होगी। मुझे अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखें। बस ये जो कुछ थोड़ी सी बातें थी जो मैंने अपने बच्चों के बारे में बताई आप लोगों को, और बहुत सारी बातें जो कुछ थोड़ी सी मैं कर पाई मैंने आपको बता दिया, आप लोगों को बता दिया। I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो। अगर पसंद आई है तो लाइक शेयर एक दूसरे के साथ करें। अस्सलाम वालेकुम।